पंजाब के रूप नगर में पट्री से माल गाड़ी उतर गई है जिसके वजहाद से कई ट्रेनों को रद भी किया गया है तो ट्रेन डिरेल होने से रूट पर रेल यातायात प्रभावित हो गया है लगातार हम आपको अपडेट कर रहे हैं तो हमबाला से पंजाब जाने वाली कई ट्रेनों को रद किया गया है हमबाला के DRM ने ट्रेने रद होने की जानकारी दिया है और शाम तक रेलवेट ट्रेक खोला जा सकता है ये भी अपडेट सामने आ रहा है और जो मालगाड़ी दिरेल हो गई है वहाँ पर स्थिती सामानने की कोशिश करने की कोशिश की जा रही है तो मालगाड़ी के कुल 16 डिब्बे पट्री से उतरे हैं जिस मज़ह से रूट को डाइबर्ट करना पड़ा है और कई रूट को और कई ट्रेनों को कैंसिल भी करना पड़ा है रद करना पड़ा है इसी गड़ी में आपको बता दें कि अमबाला से पंजाब जाने वाली कई ट्रेनों को रद करना पड़ा है यह जानकारी साजहा की है अमबाला के DRM ने बड़ी जानकारी और एक बड़ा अ यृवार्ट को अमबाला से पंजाब जाने वाली कई ट्रेनों को रद किया गया है और इसके साथ साथ वभाविक है पैदा होती है तो रूत कोड भी किया जाता है तो अमबाला के DRM ने ट्रेने रद्ध होने की जानकारी साजह की है और यह हमारी जिम्मदारी है कि आपको अपडेट करें और बड़ी जानकारी यह भी सामने आ रही है कि शाम तक स्थिती सामने हो जाएगी जमाल गाड़ी के कुल मिलाकर शोलहा डिब्बे धिरेल हो गए है पट्रे से उतर गए है और पंजाब के रूप नगर मे जमाल काड़ी डिरेल हो गई है वहां पर स्थिति को सामाने करने की कोशिश bets की जा रही है चलही को ने करने की कोशिशों में जुटे हुए हैं तो माल गाड़ी के कुल मिलाकर सोलहा डिब्वे पट्री से उत्रे हैं जिस वजह से टेंड डिरेल होने से रूट पर रेल यातायात प्रभावित होता हुआ दिखाई दे रहे और खास तो और पर हम हर्याना के संधर में बात कर रहे हैं तो अंबाला से अंजाब जाने वाली कई ट्रेनों को रद्द किया गया है हमाला के DRM ने ट्रेन रद्द होने की जानकारी दी है और हमारा ये कर्तब्वे है दावित्व है कि आपको समय से पहले अपडेट किया जाए जानकारी आपके साथ साजहा की जाए बड़ी जानकारी हम आपको बता रहे हैं माल गाड़ी डीरेल हो गई है जिस वजहा से लोगों को भी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है वो इसलिए हर्याना से पंजाब जाने वाली कई ट्रेनों को रद्द किया गया है